Hello everyone, welcome to PH patho hub. हम Dmlt के Syllabus में, Bsc Mlt के Syllabus में आगे बढ़ रहे हैं और हम Hematology के अंदर टेस्टों की बात कर रहे हैं, रूटीन Hematology test, जहां हम आज Reticulocyte count के बारे में पढ़ेंगे। इस, इसके पिछले हम लोगों ने एरिथ्रोसाइट्स, फिर RBC, WBC, platelets, differential count, ये सारे टेस्ट देख चुके हैं। हम आगे सीरीज़ में बढ़ रहे हैं। आपने अगर पिछले पुराना वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ उसे जाकर देखिए। नेक्स्ट है हमारा डिटर्मिनेशन ऑफ Reticulocyte count. सबसे पहले तो Reticulocyte है क्या? Reticulocyte एक तरह का सेल है। अगर आप एरिथ्रोपोइसिस पढ़े होंगे और एरिथ्रोपोइसिस पे हमने स्टेज देखा होगा कि Blood का फॉर्मेशन कितने स्टेज में होता है, तो हमारा जो छठा स्टेज है एरिथ्रोसाइट्स के ठीक एक पहले का स्टेज Reticulocyte कहलाता है। ये एक तरह का सेल है जिसे हम लोग इमेच्योर सेल भी कहते हैं। जनरली ये Reticulocyte का बात हुआ। Reticulocyte में क्या होता है तो आ, इसमें न्यूक्लियस होते हैं, लेकिन जैसे वो एरिथ्रोसाइट्स होता है तो उसमें न्यूक्लियस क्या होते हैं, नहीं होते हैं। तो ये बातें ध्यान रखनी चाहिए आप लोगों को, पूछा जाता है आरबीसी में। और फिर आ, हम उसी सेल के बारे में पढ़ेंगे। कई बार हमें जब हम Blood फिल्म बनाते हैं तो उसमें हम लोगों को रेटिकुलोसाइट्स भी दिखते हैं। उसका इमेज आप लोगों ने देखा होगा मेरे पिछले वीडियो में, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो प्लीज़ जाकर उसे देखिए, ज़्यादा समझ में आएगा। आगे बढ़ते हैं। अब आज हम इसके काउंट के बारे में जानने वाले हैं कि इसे हम कैसे काउंट कर सकते हैं और इसके क्या-क्या क्लिनिकल सिग्निफिकेंस हो सकते हैं। तो मुख्य रूप से दो ही क्लिनिकल सिग्निफिकेंस होते हैं, पहला तो एक रेटिकुलोसाइटोसिस और दूसरा रेटिकुलोसाइटोपिनिया। आगे बढ़ेंगे तो हम जब रेटिकुलोसाइटोसिस, इसका क्या मतलब होता है बढ़ना, और पीनिया का मतलब घटना। ये जहाँ भी आपको टर्म दिखे तो आप समझिए कि उसके इंक्रीज और डिक्रीज की बात हो रही है। तो इंक्रीज कैसे हो रहा है? Increase activity of the marrow. जब बोन मैरो की एक्टिविटी इंक्रीज हो जाती है, बढ़ जाती है, तो Reticulocyte का प्रोडक्शन ज़्यादा होने लगता है। हीमोलाइटिक एनीमिया, जब आपको Blood से रिलेटेड हीमोलाइटिक एनीमिया, हीमोलाइटिक का मतलब ही होता है जो आपके Blood में एनीमिया हो, तो जनरली इसमें आपका बढ़ा हुआ Reticulocyte दिखेगा। और एक्यूट Blood लॉस में आपको जनरली बढ़े हुए रेटिकुलोसाइट्स दिखेंगे। आगे बढ़ेंगे रेटिकुलोसाइटोपिनिया, तो इसमें एप्लास्टिक एनीमिया में आपको जनरली Reticulocyte का काउंट घटा हुआ दिखेगा। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, मैं बहुत लॉन्ग में, में भी आप लोगों को पढ़ाने वाला हूँ। ये एक तरह का इंट्रोडक्शन मैं टेस्ट के बारे में बता रहा हूँ। जब मेरे पास एक प्रॉपर वे हो जाएगा तो मैं उसे आप लोगों को ज़रूर फुल्ली डिस्क्राइब करके सारे टेस्ट को परफॉर्म करके भी दिखाऊंगा। आगे बढ़ते हैं टेस्ट में। अब नॉर्मल रेंज की बात करते हैं तो एडल्ट में Zero point two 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 percent माना गया है, जिसका Reticulocyte में नॉर्मल रेंज होना चाहिए। और इन्फेंट्स में मतलब बच्चों में आपको टू से सिक्स परसेंट तक दिख सकते हैं, क्योंकि बच्चों में जनरली रेटिक एरिथ्रोसाइट्स का काउंट भी ज़्यादा दिखता है आपको, तो इसीलिए इसमें इन्फेंट्स में जनरली Reticulocyte का भी काउंट ज़्यादा दिखेगा आपको। आगे बढ़ेंगे, स्पेसिमेन किस तरह का आपको स्पेसिमेन लेना है, तो ई डी टी ए ट्यूब में आप ले सकते हैं, और कैपिलरी आपको अगर कैपिलरी Blood का यूज़ कर रहे हैं तो आपको हेपेरिनाइज्ड Blood लेना पड़ेगा, मतलब उसमें हेपेरिन होना चाहिए। और टेस्ट का जो परफॉर्मेंस होगा वो विद इन कलेक्शन के दो से तीन घंटे के अंदर ही आपको टेस्ट परफॉर्म कर लेना होगा। अब आगे बढ़ेंगे हम तो मेथड नेम जानेंगे। मेथड नेम क्या है? मेथड नेम अमूमन आपको पूछा जाता है ऑब्जेक्टिव केसेस में, मेथड नेम बता दीजिए तो वाइवा में भी आपको पूछा जा सकता है। तो Supravital staining method, आप जब भी Reticulocyte count की बात करें तो आपके दिमाग में आना चाहिए Supravital staining method. Principle की बात करेंगे, blood mix with the stain and the stain enters the cell in living condition. इसके पहले हम लोगों ने जितना प्रिंसिपल देखा था, या फिर हम डिफरेंशियल काउंट की बात करेंगे तो उसमें हम लोगों ने देखा था कि हमने पहले Blood का एक स्मेयर बनाया, उसके ऊपर स्टेन डाला। लेकिन इसके प्रिंसिपल में वैसा नहीं होगा, इसके केस में वैसा नहीं होगा। हम लोगों को Blood मिक्स करना है स्टेन के साथ, हमें पहले ही मिक्स कर लेना है लिविंग कंडीशन में, और उसके बाद the RNA in the cell is precipitated by the staining as a dark blue network और reticulum. Blood smear is a made afterward. जब आपकी सेल में प्रेसिपिटेड हो जाएंगे, स्टेन सेल के अंदर चल जाएगा ना, तो वो नेटवर्क लाइक रेटिकुलम में आपको दिखने लगेगा। और blood smear is made afterward, इसके बाद हम लोगों को Blood स्मीयर बनाना है, Blood फिल्म बनाना है। Since a direct count is not a possible, a relative count is taken against the number of red blood cell and the expressed as a percent of red blood cell. देखिए इसमें हम डायरेक्ट काउंट नहीं कर सकते हैं, रेफरेंस लेते हैं किसका, रेड ब्लड सेल काउंट का, और हम इसका रिजल्ट जो देते हैं देते हैं वो परसेंट में देते हैं। रिक्वायरमेंट क्या क्या है? रिक्वायरमेंट है ग्रीस फ्री ग्लास स्लाइड ले लेना है आपको, टेस्ट ट्यूब ले लेना है, पॉस्चर पिपेट ले लेना है, कैपिलरी ट्यूब ले लेना है, टेस्ट ट्यूब रैक ले लेना है, माइक्रोस्कोप ले लेना है, रिएजेंट ले लेना है। आगे बढ़ेंगे प्रोसीजर की ओर। क्या है प्रोसेस, दिमाग में याद रखने की कोशिश कीजिएगा, रटना रटना है कुछ नहीं है। प्रोसेस में सबसे पहले मैंने पहले ही बताया कि दो ड्रॉप आपको Blood और दो ड्रॉप स्टेन एक ट्यूब में प्रॉपर मिक्स कर लेना है। इसके बाद आ, हम लोग कॉटन प्लग से उस टेस्ट ट्यूब को बंद कर देंगे और सैंतीस डिग्री सेल्सियस में तीस मिनट के लिए हम उसे क्या करने देंगे, हम उसे आ, छोड़ देंगे। रूम टेम्परेचर जनरली सैंतीस डिग्री होता है, तो सैंतीस डिग्री रूम टेम्परेचर में हम उसे छोड़ देंगे इंक्यूबेट होने के लिए। नेक्स्ट, ताकि उसमें जो हमने पहले बात की ना कि सेल में हमारा लिविंग सेल में वो स्टेनिंग घुस पाए अंदर तक और network like structure, blue like structure हमें दिखाई दे, तो इसलिए हमें तीस मिनट का वेट करना है ताकि दोनों आपस में घुल जाएं, स्टेन सेल को डाई कर पाए। नेक्स्ट बढ़ेंगे, प्रिपेयर ए थिन स्मेयर। एक आपको थिन पतला स्मेयर बनाना है। Stain blood specimen by using spreader slide, air dry the smear. हमें स्प्रेडर की सहायता से जनरली जब हम डिफरेंशियल काउंट के लिए बना रहे थे, सेम उसी तरह प्रोसेस से आपको एक स्लाइड बना लेना है और उसे एयर ड्राई करना है, उसे हवा में सुखा लेना है। इसके बाद आपको क्या करना है, first examine the smear under the low power objective. सबसे पहले तो आपको लो पावर ऑब्जेक्टिव में देखना है, उसके बाद फिर उसके बाद smear where the cell are evenly distribute. और कहाँ से शुरू करना है, जहाँ से आपको दिखे कि हाँ इवनली आपको बराबर से सेल का डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है, क्योंकि अगर हम ज़्यादा टेल साइज के तरफ देखेंगे तो उसमें आपको कहीं कहीं सेल दिखेंगे, या फिर आप जनरली बॉडी के साइड आगे बढ़ेंगे और ऊपर हेड के साइड बढ़ेंगे तो वहाँ पे क्या होगा, आपको बहुत ज़्यादा संघनन मात्रा में दिखाई देंगे। तो जहाँ पे आपको इवनली डिस्ट्रीब्यूट मिले वहीं से आप लोगों को काउंट शुरू करना है, पहले लो पावर में, उसके बाद फिर हाई पावर में आपको जूम करके जनरली देखना है। फिर उसके बाद हम हाई पावर का क्या मतलब, हाई पावर का मतलब हंड्रेड एक्स, हंड्रेड एक्स का क्या मतलब ऑयल इमर्सन। आपको जनरली ऑयल इमर्सन में इसे देखना है। और ऑयल इमर्सन में आप जानते ही हमें थोड़ा सा माइक्रोस्कोप को सेट करना पड़ता है, क्योंकि ऑयल इमर्सन वो ऑयल इमर्सन हम जैसे ही स्लाइड में डालते हैं तो वो एक लाइट्स को जो हमारे माइक्रोस्कोप में लाइट आती है उस एक लाइट को बहुत सारे लाइट्स में बदल देता है। आ, कौन बदल देता है? Immersion oil. इमर्सन ऑयल किस चीज़ का बना होता है आप मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा किस चीज़ का नाम होता है, कौन से वुड। मैं इतना भी बता देता हूँ, एक वुड है उससे निकलता है इमर्सन ऑयल, तो आप ये ज़रूर बता दीजिएगा। तो वो क्या करता है, बहुत सारे बूंद के कारण वो बहुत सारे रिफ्लेक्टिव लाइट्स एक एक पुंज में, किरण पुंज में बदल जाती है, जिसकी वजह से हमें पूरा स्लाइड बहुत अच्छे से काउंट करने में मदद मिलता है। इसलिए हम ऑयल इमर्सन की हेल्प लेते हैं। तो इसे सबसे पहले आप लो पावर में सेट करें और हंड्रेड एक्स ऑयल इमर्सन में आप इसे काउंट करें। आइए आगे बढ़ते हैं। आप जैसे ही काउंट कर लेंगे तो आपको Reticulocyte का एक फॉर्मूला मैं दे देता हूँ, number of reticulocyte count into hundred, आपको हंड्रेड से गुना कर देना है, reticulo by number of red blood cell count. आपने पहले जो रेड ब्लड सेल काउंट किया है न्यूबार चैम्बर में, आपका उसे पता होगा, आप उसे जर्नली लिखकर इसे कैलकुलेट कर लेंगे तो आपका Reticulocyte count पता चल जाएगा। नॉर्मल रेंज मैंने पहले ही बता दिया है, जीरो पॉइंट टू से टू परसेंट तक हो सकता है और इन्फेंट में छः सात परसेंट तक जनरली होते हैं।
तो उम्मीद है समझ में आ गया होगा ये Reticulocyte का मेथड। ज़्यादातर आजकल तो ये आ, मशीन से, एनालाइजर से सारी कुछ हो रही हैं, आपको मैनुअल बहुत कम करने की ज़रूरत है, लेकिन जानकारी रखने की ज़रूरत है। कई बार आपको मैनुअल आपके Syllabus में है, आपको परफॉर्म करके दिखाना पड़ेगा। तो आप इसे मेथड को याद रखें कि हम Supravital staining method के हेल्प से करते हैं इसे। जनरली हम, आप याद रखिए कि इसमें जब भी हम बनाते हैं तो Blood से पहले स्लाइड बना लेते हैं, उसके बाद स्टेन करते हैं। तो इसमें हमें एक डिफरेंस याद रखना है कि पहले ही हम इसे मिक्स कर लेते हैं, इसके बाद हम स्लाइड बनाते हैं। तो ये एक छोटा सा आपको याद करने के लिए मैं टर्म दे रहा हूँ कि दोनों में बेसिकली डिफरेंस क्या है, बेसिकली फ़र्क क्या है। तो उम्मीद है आपका समझ में आ गया होगा। नए हो तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें। कौन सा टॉपिक चाहते हैं कमेंट करें। अगर पर्सनल क्लास चाहते हैं तो आप नीचे नंबर है उसमें कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you, thank you everyone.